नायज सिंग सैनी इस्वर की सवत लेता हूँ कि मैं विदी दुआरा स्थापित भारत के सविधान के प्रती सच्ची सरधा और निष्ठा रखूंगा मैं भारत की पर्बूता और अखंडता अक्षुन रखूंगा मैं हर्याना राज्य के मुख्या मंतरी के रूप में अपने कर्तव्यों का सरधा पूरुक और सुद्ध अंतकर्ण से निर्वहन करूंगा तथा भै या पक्षपात अनुराग या द्वेश के बिना मैं सब परकार के लोगों के प्रती सविधान के और वीदी के अनुसार नियाय करूंगा मैं विपूल गोयल इश्वर की शपत लेता हूँ कि मैं विदी द्वारा स्थापेत भारत के सम्विदान के परती सच्ची शर्दा और निष्टा रखूंगा मैं भारत की प्रभूता और अखंटा अक्षुन रखूंगा मैं हर्याना राज्ये के मंत्री के रूप में अपने कर्तेवों का शर्दा पूर्वक और शुद अंत्यकरन से निर्वहन करूंगा तथा भैय अपक्षपात अनुराग या द्वेश के बिना मैं सब परकार के लोगों के बरती सम्विदान के और विदी के अनुसार नियाय करूंगा मैं विपुल गोयल इश्वर की शपत लेता हूँ कि जो विशे हर्यार राज्ये के मंत्री के रूप में मेरे विचार के लिए लाया जाएगा अत्वा मुझे ग्यात होगा उसे किसी व्यक्ती या व्यक्तियों को उस अवस्ता को छोड़ कर जबकि ऐसे मंत्री के रूप में अपने करतेवियों के उचित निर्भेन के लिए ऐसा करना बेक्षित हो अन्य वस्ता में मैं परत्यक्ष या परोग्ष रूप से रूप में संसुचित या परकट नहीं करूँगा मैं राजेशनागर इश्वर की सपत लेता हूँ कि मैं विदी द्वारा स्तापित भारत के सविदान के पृति सच्ची शर्दा और निष्टा रखूँगा मैं भारत की परवुता और खंड़ता अक्षुन रखूँगा मैं हरियाना राज के राजमंतरी सतंतर परवार के रूप में अपने कर्तवयों का सब्दा पूर्वक और सुथ अंतकरन से निर्भान करूँगा तता बह्य या वक्षपाद अनुराग या द्वेश के बिना मैं सब परकार के लोगों के पिर्ती सविदान के और विधी के अनुसार नयायक करूँगा मैं राजेश नागर इश्वर की सपत लेता हूँ कि जो विशय हर्याना राज के राजमंतरी सतंतर परवार के रूप में मेरे विचार के लिए लाया जाएगा अत्वा मुझे ज्याद होगा उसे किसी व्यक्ति या व्यक्तियों को उस अवस्ता को छोड़ कर जबकि ऐसे राजमंतरी सतंतर परवार के रूप में अपने करतों के उचित निर्भान के लिए ऐसा करना अक्षेपित और अन्य अत्वा मैं परत्याक्ष या परोक्ष परोक्षा Communолод को उसे रहका होगा हूआ सये परत्ति निया व्यक्ति पिर्पामंतरी सतंती सतंते